गुड मॉर्निंग बच्चो मैं बियाल अगरवाल आज आपको इस लिक्चर में वेस्ट बंगाल स्टेट यूनिवर्सिटी बिकॉम सेकेंड सेमेस्टर में कॉस्ट एंड मैनेजमेंट एकांटिंग सब्जेक्ट का चैप्टर कॉसीट कॉसीट से आया हुआ एक प्रोब्लम सुल्व करके संजाने का कोशिश करूँगा उम्मीद करूँगा आपको जरूर समझ में आएगा फर्स्ट आफ आल आप लोग वीडियो को पहुच करके कोश् यह देखें मैटेरियल कंजूम्ड वेजेज इतना से होगे आपका प्राइम कॉस्ट पोड़क्शन ओवरेड दाइज फैक्टरी ओवरेड वैरियेबल है वर्क कॉस्ट और सेलिंग ओवरेड दिया है फिक्स्ड ओवरेड दे रहा है सेवेंटी फाइफ थाउजेंड इसको वह दो हम लोग National sheriff कर देंगे ओक का प्रैस माल इस फैक्तरी ओबरेड दे रहा है बचच किए आपका ओवरेड को आपका उफीग्स ओवरेड दुबरेड कोहीं ऑफिद न चाहिए प्राइन के hen पुराना कॉसीट बन जाएगा 2012 का कॉसीट बना देंगे यूनिट पता है रेट भी कैलकुलेट कर देंगे इन दा येर थर्टीन जब इस्टीमेटेट कॉसीट बनाना है तो पोड़क्शन देखिए डबल हो गया एक लाख यूनिट हो गया तो रेट आफ मेटेरिल यहां पर देखना होगा पता लग जाएगा एक रूपया पचास पैसा रेट है 33 बढ़ा देंगे वेजेज के बारे में कुछ नहीं बोला है जो रेट है वही रख लेंगे और फिक्स्ट ओवरेट तो सेम रहेगा लेकिन यहां देखिए बता रहा है क फिक्सट ओबरेट जो है 25 अजय रूपया इंकरीज कर जाएगा तो जो 75 था एक लाग हो जाएगा अच्छा सेलिंग ओबरेट जो वेरीएवल था वह 25 परसेंट राइश करेगा यहां वेरीवल सेलिंग ओबरेट दो लाग था इसको 25 परसेंट बढ़ाना है तो दो लाग क के साथ बनाना है अगर कंपनी इफ इस डिजायर तो मेंटेन दसेम रेट अफ प्रॉफिट ऑन से पहले हमारा जो परसेंटेज अफ प्रॉफिट था वही प्रॉफिट 2013 में अर्न करना है तो आपको सेलिंग प्राइस पर यूनीट बताना है सबसे पहले हम पिछला येर का क कॉसिट बनाए जाएगा ठीक है ये हो गया फॉर्मेट हम लोग के लिए पहले पुराना कॉसिट बनाएंगे पॉड़क्शन और सेल्स दोनों का दोनों 50,000 यूनीट्स है किलिया सबसे पहले डायरेक्ट मेटेरियल कंजूंड डायरेक्ट मेटेरियल कंजूंड डायरेक्ट मेटेरियल कंजूंड 75,000 बोला है 50,000 चे डिवाइड कर दीजिए एक रुपया पचास पैसा दूसरा आइटम है डायरेक्ट वेजेज डायरेक्ट वेजेज आपका 50,000 है 50,000 चे डिवाइड कीजिए एक रुपया ये हो गया हम लोग के लिए प्राइम कोस्ट प्राइम कोस्ट आगया एक रुपया पचास पैसा इसके बाद आते हैं प्रोडक्शन ओवरेड अएड प्रोडक्शन ओवरेड प्रोडक्शन ओवरेड प्रोडक्शन ओवरेड प्रोडक्शन ओवरेड वेरियेबल बोला गया है वेरियेबल प्रोडक्शन ओवरेड होगा यह आगया 225 चार रुपिया 50 पैसा दिसी जावर वर्प्स कोस्ट आड़ ओफिस ओवरेट ओफिस ओवरेट के लिए फिक्स बोला गया है अमाउंट दिया आपका 75,000 एक रुपिया 50 पैसा का रेट हो जाएगा 3 लाक अमाउंट हो जाएगा 6 रुपिया इसका नाम देते हैं कोस्ट ओफ प्रोडक्शन क्लियर अब इसके बाद आते हैं सेलिंग ओवरेट सेलिंग ओवरेट वैरियेबल है हिएए सेलिंग ओवरेट सेलिंग ओवरेड वैरियेबल भोला गया है अमाउंट दिया है 2 लाक रुपिया पचास घ्र से दिवाइड करेंगे चार रुपिया ये हो गया आपका 5 लाक दस रुपिया छिज आवर कोस्ट ओव सेय। Maya प्रोफिट बालेंसिंग फिगर सेल्स पर यूनीट 12 रुपया बताया था 50,000 यूनीट का 6 लाग, कॉस्ट पांच लाग, सेल 6 लाग, तो प्रोफिट आपका 1 लाग, 2 रुपया परेट, ओके, यह हम लोग कॉस्ट चीट बना दिये, देखे, डायरेक्ट मेटेरियल, डायरेक कॉस्ट, पॉडक्शन ओवरेट, वर्क कॉस्ट, ओफिस ओवरेट, कॉस्ट पॉडक्शन, सेलिंग ओवरेट, कॉस्ट अफ सेल, सेल दिया था प्रोफिट, अच्छा, रेट के साथ बनाया है, 50,000 यूनीट से डिवाइट करते गए, रेट निकल गया, और एक वर्किंग कर देते हैं, अभी कर देते हैं, पर्सेंटेज ओफ प्रोफिट ओन सेल, दाट इज प्रोफिट बाई सेल्स, इन्टु हंड्रेट, प्रोफिट एक लाग था, सेल्च छे लाग था, इन्टु हंड्रेट, दाट इस 16.667 परसें, ओके, तो यह अमलो को इस्टिमेटेब में बोला है कि if it is desired to maintain the same rate of profit on sale as in 12 ठीक है तो 12 को आम लोग rate of profit calculate कर दिए 16.667 ठीक है आप चलिए चलते हैं estimated cost sheet की तरह ये रख दिया आपको estimated cost sheet सबसे पहले देखिए production एक लाख unit होगा तो estimated cost sheet में production और sales एक लाख units ओके सबसे पहले direct material consumed लाएंगे direct materials direct materials का पहले rate था एक रुपया पचास पैसा वो बोला है कि rate थोड़ा increase करेगा rate of direct material 33 one third percentage increase कर जाएगा तो अब वो rate हो जाएगा 133.333 percent तो एक रुपया पचास पैसा को increase करा देंगे तो वो आ जाएगा आपका दो रुपया तो अब एक रुपया यूनीट बनाना है तो direct material का cost दो लाख आ जाएगा direct wages के बारे में कुछ नहीं बोला है increase decrease कुछ नहीं बोला है तो direct wages variable expense होता है पहले एक रुपया का rate था एक लाख यूनीट बनाएगे तो एक लाख रुपया का cost आ जाएगा ये हो जाएगा हम लोग का prime cost that is 3 लाख ये हो गया 3 रुपया इसके बाद add production overhead production overhead के लिए भी कुछ question में बोला हुआ नहीं है चुकि ये variable है इतना बताया हुआ था तो production overhead का पहले rate 2 रुपया था तो आज उसका 2 लाख रुपया हो जाएगा ये हो गया आपका 5 लाख 5 रुपया का rate इसको बोलेंगे works cost clear आप एक बार देख लो यहाँ बोला था production एक लाख unit हो जाएगा material price increase करेगा लेकिन wages और production overhead के लिए कुछ नहीं बोला था अब यहाँ selling overhead 25% उसका rate बढ़ेगा और fixed overhead का amount 25,000 बढ़ेगा दो information है यहाँ पे तो add add office overhead office overhead को हम लोग fix किये थे office overhead fixed था और उसका amount था 75,000 बढ़ेगा तो वो एक लाख रुपिया हो जाएगा rate अगर एक लाख से डिवाइड करते है तो एक रुपिया का rate cost of production cost of production हो गया आपका 6 लाख और rate हो गया 6 रुपिया का इसके बाद आते हैं selling over rate add selling over rate selling over rate variable था variable उसका rate बोला था 25% increase कर जाएगा तो selling over rate का rate पहले 4 रुपिया था अब 25% increase करेगा that is 125% 5 रुपिया का rate हो जाएगा एक लाख का amount है 5 लाख amount आजाएगा यह हो गया आपका 11 लाख रुपिया हम लोग का 11 रुपिया का rate this is called cost of sale profit के लिए बोला है same percentage of profit on sale हम लोग को पता है 11 लाख रुपिया cost है profit निकाले थे 16.667 on sale था इसलिए नीचे 83.33 हो जाएगा ठीक है यहाँ पे आजाएगा हम लोग का sales तो हम लोग एक को वर्किंग कर दिए 11 लाख इन्टु 16.666 divided by 83.333 profit आजाएगा हम लोग का 2 लाख 20 अजा यहाँ profit आगिया 2 लाख 20 अजा 2 लुपिया 20 पैसा का रेट 13 लाख 20 अजा 13 लुपिया 20 पैसा का रेट अब हम लोग चाहे तो 13 लाख 20 अजा जो हम लोग का sale आया है उसका 16.666 परसें निकालेंगे तो 2 लाख 20 अजार profit आजाएगा profit का percentage question में बोला था same percentage of profit on sale देखिए यहाँ desire to same percentage rate of profit on sale in 2012 2012 में हम लोग profit का निकाले थे एक लाख profit था तो परसेंटेज निकाले थे 16.667% on sale on sale मतलब sale पता नहीं था तो sale नहीं पता था cost था यह अगर 100 रुपिया एजूम करते हैं तो 16 रुपिया 0.666 तो 83.333 यहाँ ते profit थीक है तो यह हो गया आपका estimated cost एक लाख unit के लिए material का rate एक रुपिया पचास पैसा था उसको 33.13 बढ़ा है दो रुपिया हो गया एक लाख से इंटू किया दो लाख वेजे जब production over rate के बारे में कुछ नहीं बोला था यह variable है इनका rate कॉपी कर दिए लाख से इंटू कर दिए वर्कोस्ट आ गया office over rate fixed था 75,000, 25,000 बढ़ाने को बुला था एक लाख लिख दिए rate एक रुपिया हो गया selling over rate को 25% बढ़ाना था selling over rate variable है 4 रुपिया का rate था 25% that is 135% किये 5 रुपिया का rate आ गया 5 लग total cost आ गया profit निकाले sell हो गया ठीक है उमीद करते आपको समझ में आ रहा होगा यह आपका वेश्ट बंगाली स्टेट उन्वर्सिटी 2013 का question था ओके थैंक यू बाई